आइए आज हम आपको बताने जा रहे हैं हमीरपुर महोबा लोकसभा सीट की एक्ज़िट पोल। तो हमीरपुर महोबा लोकसभा सीट से महागठबंधन को टक्कर देकर एक बार फिर भगवा में के आसार दिख रहे हैं। बीजेपी प्रत्याशी पुष्पेंद्र चंदेल से मतदाताओं में थी जमकर नाराज़गी, फिर भी मोदी के नाम पर मिला वोट। लोधी बाहुल सीट होने के साथ हुई बिरादरी में भीतरघात। हमीरपुर महोबा तिंदवारी लोकसभा सीट पर इस बार मतदाताओं की चुप्पी से मतदान परिणामों का सटीक आकलन करना मुश्किल है। फिर भी समीकरण कहते हैं कि इस सीट पर सपा बसपा गठबंधन व भाजपा प्रत्याशी के बीच जीत हार का खेल होगा। भले ही जीत का अंतर कम हो, लेकिन मोदी लहर प्रभावी होने के पूरे आसार हैं। लोकसभा चुनाव में कांग्रेस पार्टी ने लोधी वोटों पर निराशा लगाते हुए प्रीतम सिंह लोधी को चुनाव मैदान में उतारा था। भारी कसमकस के बाद महागठबंधन ने बसपा के दिलीप कुमार सिंह को चुनाव लड़ाया था, जबकि भाजपा ने अपने गुमशुदा कहे जाने वाले वर्तमान सांसद पुष्पेंद्र सिंह चंदेल पर दोबारा भरोसा जताया था। कुछ निर्दलीय प्रत्याशियों ने भी मैदान में ताल ठोक, लेकिन महज उन्हें कुछ वोट कटवा माना गया है। प्रीतम सिंह किसान के पक्ष में लोधी समाज के लामबंद होने की उम्मीद थी, लेकिन मतदान तक मोदी लहर में लोधी वोट भी दो खेमे में बढ़ चुका था। गठबंधन प्रत्याशी दिलीप कुमार सिंह को दो पार्टियों का वोट बैंक मिलने से उनकी स्थिति काफ़ी अच्छी मानी जा रही है। भीतरघात का सामना करते हुए भी चुनाव में उन्होंने मजबूती से अपनी उपस्थिति दर्ज कराई है। भारतीय जनता पार्टी टिकट के आधा दर्जन उम्मीदवारों को किनारे करते हुए वर्तमान सांसद कुंवर पुष्पेंद्र सिंह चंदेल को टिकट दिया। सांसद पुष्पेंद्र सिंह चंदेल का पार्टी में ही नहीं बल्कि आम जनता में भी काफ़ी विरोध था, लेकिन मतदान तक जनता का यह आक्रोश मोदी लहर में बह गया। हालाँकि मुस्लिम वोटों का ध्रुवीकरण गठबंधन प्रत्याशी की मजबूती दिखा रहा है, लेकिन मोदी लहर में भाजपा प्रत्याशी आगे निकल रहा है। हकीकत तो 23 मई को मतगणना के बाद सामने आएगी, लेकिन समीकरण गठबंधन प्रत्याशी व भाजपा में कांटे की टक्कर दिखा रहे हैं। भले ही जीत का अंतर कम हो, लेकिन मोदी लहर के सहारे भाजपा इस सीट पर दोबारा कब्जा करते हुए दिख रही है। तो हम आपको हमीरपुर की लोकसभा सीट का ये बड़ा एक्ज़िट पोल बता रहे थे, जहाँ पर UP24 News ने बड़ा एक्ज़िट पोल आपके सामने पेश किया है।